Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं questioned documents के अड़तालीसवें पार्ट पर, जहां पर हम जानने वाले हैं Writing Movement के बारे में। बेसिकली जब भी आप कुछ लिख रहे होते हैं तो उस टाइम पर आपके हैंड की वजह से बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं आपकी राइटिंग में, तो उसी के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले अगर हम ये चीज़ समझें कि Writing Movement क्या है, so it is the combination of finger, wrist, elbow और shoulder that create a specific movement which is unique in every individual's handwriting. It is known as writing movement. So जब भी आप कुछ लिखते हैं तो लिखते टाइम पर जो आपकी बॉडी होती है, मान लीजिए ये कोई ह्यूमन बॉडी है, अब इसमें जो है आपके ये कुछ इस तरह से, बस मैंने आपको समझाने के पर्पज़ से बनाया हुआ है, तो ये आपका मान लीजिए शोल्डर है, उसके अलावा ये बीच में यहाँ पर आपका एल्बो होगा, ये आपका फोर आर्म हो जाएगा, ये आपकी रिस्ट होगी एंड ये आपकी फिंगर्स हो जाएंगी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं आपके जो अलग अलग हैंड्स के बॉडी पार्ट्स होते हैं, उन सभी के मूवमेंट से जो आपकी राइटिंग में इम्पैक्ट पड़ता है, जो चेंजेस आते हैं, वही चीज़ आपकी Writing Movement कहलाती है। ठीक है, तो अभी एक एक करके इन सारे ही पार्ट्स की वजह से इनमें जो मूवमेंट होता है राइटिंग के टाइम पर, उसकी वजह से जो आपकी राइटिंग में चेंजेस आते हैं उनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें मस्कुलर मूवमेंट की, तो जो आपकी बॉडी है, तो बॉडी के जो आपके हैंड के जितनी भी मसल्स होती हैं तो उनका जो मूवमेंट होता है बेसिकली वो आपका मस्कुलर मूवमेंट कहलाता है। जब भी आप कोई चीज़ लिखते हैं तो उस टाइम पर आपकी जो हैंड की मसल्स होती हैं उसके साथ साथ जो आपकी नर्व्स होती हैं, जो आपके ब्रेन मसल्स होती हैं, उनमें भी मूवमेंट होता है, उसमें भी एक सिग्नल जाता है जो कि आपकी मोटर मोटर सिस्टम को, जो आपकी ब्रेन का मोटर सिस्टम होता है उसको एक सिग्नल देता है कि आपको इस तरह से मूवमेंट करना है। ठीक है, सो जो आपका मस्कुलर मूवमेंट होता है it is guided by the nerve impulses of the motor system. This motor system is guided and coordinated by the brain centers, that is cortical centers, including hypothalamus and cerebrum, which link, coordinate और emotional impulses. So basically जो आपका motor system होता है जिसको regulate किया जाता है brain के centers के through, अब ये ब्रेन के सेंटर्स कौन कौन से होते हैं, तो इसमें एक तो होता है आपका कॉर्टिकल सेंटर इंक्लूडिंग हाइपोथैलेमस। जो हाइपोथैलेमस और जो सेरेब्रम है, इसके साथ साथ आपका कॉर्टिकल सेंटर जो रहता है, वो सारे सेंटर्स जो हैं ये तीनों, ये आपके मोटर सिस्टम को रेगुलेट करते हैं। और ये जो सेरेब्रम होता है और जो आपका हाइपोथैलेमस होता है, ये जो आपके पार्ट होते हैं ये आपके लिंक करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं और आपका जो भी इमोशनल इम्पल्सेस होते हैं उनके साथ में। तो उसकी वजह से जो आपका राइटिंग में इम्पैक्ट पड़ता है वो आपका मस्कुलर मूवमेंट कहलाता है। ठीक है, अब जैसे कि मान लीजिए कि आप किसी बहुत ही ज़्यादा इमोशनल कंडीशन में हैं, इमोशंस में आपके किसी भी तरह के इमोशंस होते हैं, वो आपका सैडनेस का भी हो सकता है, हैप्पीनेस का भी हो सकता है, एंगर का भी हो सकता है। तो ये सारे अलग अलग इमोशंस होते हैं। तो वो जब आप इमोशनल फ्लो में होते हैं, आपने जब भी इमोशनल फ्लो में होते हैं तो उसकी वजह से जो आपका न्यूरोमस्कुलर होती हैं, जो आपकी नर्व्स होती हैं, जो कि मसल्स, आपका जो न्यूरोमस्कुलर पार्ट होता है उसमें डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है। और जब उसमें डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है तो जब भी आप कोई चीज़ लिख रहे होते हैं तो उस टाइम पर आपकी राइटिंग में वो चीज़ इम्पैक्ट डालती है। अब ये चीज़ कैसे इम्पैक्ट डालती है इसको समझते हैं। अगर मान लीजिए आप बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस की कंडीशन में हैं तो उस टाइम पर आपकी जो मसल्स होंगी, जो आपकी नर्व न्यूरोमस्कुलर सेल्स होती हैं, वो एक सिग्नल भेजती हैं और उस टाइम पर जो सिग्नल आता है वो बहुत ही पॉजिटिव सिग्नल आता है। तो क्योंकि आप उस टाइम पर बहुत खुश होते हैं तो उस टाइम पर जब आप कुछ लिखते हैं तो आपकी जो राइटिंग बनती है वो बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। या फिर ये कह सकते हैं कि अगर कोई इंडिविजुअल बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस की स्टेट में है तो उस कंडीशन में जब वो कुछ लिखेगा तो हो सकता है कि वो बहुत जल्दी जल्दी लिखने की कोशिश करे, या फिर हो सकता है कि वो बहुत आराम आराम से लिखने की कोशिश करे। ये चीज़ डिपेंड करेगी जो भी राइटर है उसकी कंडीशन कैसी है, वो किसी भी कंडीशन में किस तरह से रिएक्ट करता है उसके ऊपर। तो ये चीज़ें रहती हैं कि अगर जल्दी जल्दी वो लिख रहा होगा तो उस कंडीशन में जो उसकी रैपिड राइटिंग बनेगी तो वो बहुत ही फास्ट होगी, वो आपको राइटिंग में समझ में आएगा कि ये बहुत जल्दी जल्दबाजी में लिखा गया है। ठीक है, और साथ साथ में जब आप किसी चीज़ को बहुत फास्ट लिखते हैं तो उस कंडीशन में जो आपके लेटर्स बनते हैं वो बहुत कंजस्टेड लेटर्स बनते हैं। कंजस्टेड का मतलब ये रहता है कि बहुत पास पास आपके लेटर्स बनते हैं, लेटर्स के बीच में स्पेसिंग बहुत कम हो जाती है। ठीक है, उसके अलावा इस तरह की राइटिंग में ब्लाइंड लूप बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, अब यहीं पर अगर जो भी इंडिविजुअल है तो वो अगर बहुत खुश जब होता है उस टाइम पर बहुत स्लो लिखता है, तो स्लो लिखने में क्या होता है कि वो राइटिंग जो रहेगा वो बहुत आराम आराम से लिखेगा, तो उसकी राइटिंग में बहुत क्लैरिटी होगी। जितने भी वर्ड्स बनेंगे, जितने भी लूप्स बनेंगे, जितने भी उसमें पर्टिकुलर लेटर के कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होंगे वो बहुत परफेक्टली आपको वहाँ पर नज़र आएंगे। तो ये चीज़ आपकी हैप्पीनेस के स्टेट में हो सकती है। यहीं पर अगर हम बात करें एंगर की, तो एंगर में क्या होता है कि जब कोई बहुत नाराज़ होता है, बहुत ज़्यादा एंगर वाली स्टेट में होता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है जो आपका एंगर होता है वो आपके पेन के ऊपर नज़र आता है। अब पेन के ऊपर कैसे नज़र आता है? जब आप पेन को पकड़ेंगे, जब आप बहुत नाराज़ होते हैं उस टाइम पर, तो आपको पेन के बहुत ज़्यादा टाइटली आप पकड़ेंगे, क्योंकि जितना भी गुस्सा रहता है आपका वो कहीं ना कहीं जब आप लिख रहे होते हैं तो वो आपके पेन के प्रेशर, जब आप लिखते हैं जिस सरफेस पे, उस सरफेस पर आपको पेन प्रेशर के फॉर्मेट में नज़र आता है। क्योंकि अगर जितना ज़्यादा एंगर होगा उतना ज़्यादा आपको पेन प्रेशर देखने को मिलेगा, और अगर कम होगा तो उतना कम पेन प्रेशर देखने को मिलेगा। और कई बार क्या रहता है कि लोगों की हैबिट होती है, आपका नॉर्मली जो पेन प्रेशर बन जाता है उसकी, तो वो एक अलग चीज़ होती है। अब ये चीज़ों को रिलेट करने के लिए आपको समझना पड़ेगा चीज़ों को। जब तक आप इसके बेसिक कंसेप्ट्स को नहीं समझेंगे तब तक आपको नहीं समझ में आएगा कि ये सबको अलग अलग कैसे करना है। यहाँ पर अगर हम बात करें कि जिनकी हैबिट होती है उनकी अलग बात होती है, उनका मतलब हैबिट ही होती है कि वो अगर नॉर्मली भी लिखेंगे तो भी उनका पेन प्रेशर नॉर्मल उतना ही बनेगा, ठीक है। अब यहीं पर अगर वही इंडिविजुअल बहुत गुस्से में लिख रहा है तो उसका पेन प्रेस पेन प्रेशर जो होगा वो उसका वहाँ पर इंक्रीज़ कर जाएगा, उससे जितना नॉर्मल रहता है उससे भी ज़्यादा। अब यहाँ पर किसी ऐसे इंडिविजुअल की बात करें जिसका पेन प्रेशर बहुत ही कम रहता है, तो रेगुलर डेज़ में उसका पेन प्रेशर बहुत कम रहता है, लेकिन जब वो एंगर में लिखेगा तो उसका पेन प्रेशर इंक्रीज़ कर जाएगा अपनी नॉर्मल हैंड राइटिंग से। अब ये पता कैसे चलेगा कि आपका नॉर्मल, उस इंडिविजुअल का नॉर्मल पेन प्रेशर कितना रहता है? तो उसके लिए जब आप कोई भी स्टैंडर्ड सैम्पलिंग के कलेक्शन करते हैं, जो क्वेश्चन सैम्पल होता है उससे रिलेटेड जो भी आपको सस्पेक्ट लग रहे होते हैं उनकी जब आप सैम्पलिंग करते हैं तो वो आपकी सैम्पलिंग अलग अलग तरह की रहती है। एक तो ये रहती है कि आपने अपने सामने बिठाया, उनको बोला, जो भी टेक्स्ट आपको लिखवाना था वो आपने उनको बोल बोल के लिखवाया। उसके अलावा जो उनके पुराने रिकॉर्ड्स होते हैं, पुराने रिकॉर्ड्स का मतलब है जो उनकी पुराने कहीं पे कुछ भी लिखा हुए डॉक्यूमेंट्स जो होंगे, वो उनकी खुद की डॉक्यूमेंट्री हो सकती है, वो उनकी खुद की नोट्स हो सकते हैं, वो कुछ भी हो सकता है। तो वो जो आपके नोट्स होते हैं, वो जो आपकी राइटिंग का कलेक्शन होता है, उससे आपको बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। तो जब आप इन सारी चीज़ों को रिलेट करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो चीज़ें रहती हैं इसको कैसे एनालिसिस करनी होती है। उसके अलावा एक और चीज़, अगर कोई इंडिविजुअल है जो कि राइट स्लैंट या लेफ्ट स्लैंट लिखना लिखता है जनरली, तो उसकी कंडीशन में आपको जो भी लेटर्स रहेंगे वो आपको, अगर मान लीजिए कि उसकी हैबिट है राइट साइड में स्लैंट करके लिखने की, तो उसके जितने भी लेटर्स बनेंगे वो सारे के सारे आपके राइट साइड में ही स्लैंट बनेंगे, जैसे कि इस तरह से, ठीक है। और इस तरह से का मतलब है कि लेटर्स तो आपके राइट साइड में स्लैंट हैं ही, उसके साथ साथ में जो लेटर्स होते हैं वो बहुत ही कंप्रेस्ड बनते हैं, वर्ड टू वर्ड और लेटर टू लेटर जो स्पेसिंग होती है वो कंपैरेटिवली बहुत कम हो जाती है।
और यहाँ पर जो लेटर्स होते हैं उनमें कंजेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। इसी तरह से जो लोग लेफ़्ट स्लैंट लिखते हैं इस तरह से, तो उनके जो भी लेटर्स होंगे तो वो इसी तरफ इंक्लाइंड होंगे और उनमें जो कंप्रेशन होगा लेटर्स में वो भी कम होगा, स्पेसिंग बहुत कम होगी, कंजेशन भी आपका देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ें रहती हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें कि अगर कोई इंडिविजुअल बहुत ज़्यादा डरी हुई कंडीशन में है या फिर कह सकते हैं कि आ, मतलब बहुत ज़्यादा इमोशनल है, बहुत ज़्यादा सैड है, तो उस टाइम पर जो भी नॉर्मल इंडिविजुअल्स रहते हैं उनकी जो हार्ट बीट होती है वो इंक्रीज़ कर जाती है। या फिर अचानक से कोई सरप्राइज़ मिल गया, अचानक से कोई झटका मिल गया, तो उस कंडीशन में आपकी जब हार्ट बीट जो रहती है वो इंक्रीज़ हो जाती है। तो उस टाइम पर जब आप कुछ भी लिखते हैं तो आपकी जो लिखने की स्पीड होती है वो नॉर्मल स्पीड से काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर जाती है। वो जब इंक्रीज़ करेगी आपकी स्पीड नॉर्मल से जब इंक्रीज़ कर जाएगी तो उस कंडीशन में जो आपके लेटर्स बनेंगे आपकी राइटिंग में वो आपके अनयूजुअल चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे राइटिंग में, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है कि जब आपकी हार्ट बीट जब इंक्रीज़ हो जाती है, अब हार्ट बीट इंक्रीज़ कब कब होगी वो मैंने आपको बता दिया। बेसिकली जो इमोशनल कंडीशंस होती हैं उसी कंडीशन में आपका ये सब देखने को मिलता है। तो उस कंडीशन में जो भी इंडिविजुअल रहेगा उसकी कुछ भी राइट करने की स्पीड जो होगी वो नॉर्मल स्पीड से इंक्रीज़ हो जाती है, और जब वो इंक्रीज़ होगी तो आपकी राइटिंग में बहुत सारे अनयूजुअल चेंजेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यही सारे जो चेंजेस होते हैं ये आपको ये चीज़ समझने में कोशिश करते हैं, ये चीज़ आपको समझाने में हेल्प करते हैं कि ये जो भी राइटिंग है वो किस कंडीशन में लिखी गई है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। तो इतना तो हमने समझ लिया मस्कुलर मूवमेंट के बारे में। अभी हम आगे मूव करते हैं और अगर हम बात करें नेक्स्ट शोल्डर मूवमेंट की, तो शोल्डर मूवमेंट में क्या होता है, कोई भी इंडिविजुअल है जब किसी चीज़ को लिख रहा होता है किसी लार्ज सरफेस पे, क्योंकि अगर आप पेन पेपर पे लिख रहे मतलब पेन पेपर पे लिख रहे हैं और किसी डेस्क पर आराम से बैठ के लिख रहे हैं, तो उस टाइम पर आपका जो शोल्डर का मूवमेंट होता है वो कंपैरेटिवली बहुत कम हो जाता है, क्योंकि उस टाइम पर जो आपकी रिस्ट होती है और जो आपका फोर आर्म होता है वो कहीं ना कहीं आपकी जो टेबल रहती है जिस भी सरफेस पे रख के आप लिख रहे होते हैं उस पर आराम से रेस्ट कंडीशन में होती है, तो उसी वजह से आपके शोल्डर तक वो मूवमेंट नहीं पहुंचता है उतना, ठीक है। लेकिन जब भी आप किसी लार्ज सरफेस पर लिख रहे होते हैं, किसी भी बड़ी सरफेस पर लिख रहे हैं, बड़ी सरफेस का मतलब है जैसे कि आपके आजकल जो डिजिटल बोर्ड्स आते हैं या फिर जो आपके ब्लैक बोर्ड्स होते हैं या फिर जो आपके वाइट बोर्ड्स होते हैं, तो उस तरह की जो सरफेसेस होती हैं जो कि लार्ज सरफेस होती हैं, तो उस टाइम पर आपका जो पूरा आर्म होता है जिससे भी आप लिख रहे होते हैं वो पूरे के पूरे आर्म में कम्प्लीटली मूवमेंट देखने को मिलता है। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए ये कोई ह्यूमन बॉडी है, तो अब यहाँ पर इनके जो भी लिम्स होंगे, जो भी उनके हैंड्स होंगे, तो अगर कुछ लिख रहे हैं तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का शोल्डर तक का पूरा मूवमेंट होगा। तो यहाँ पर जो आपका शोल्डर का मूवमेंट हो रहा है, इसकी वजह से जो भी आपके राइटिंग में मूवमेंट देखने को मिलता है वो चीज़ें जनरली आपकी जो लार्ज सरफेसेस होती हैं वहीं पर आपका शोल्डर मूवमेंट दिखेगा। तो उसी करेक्टरिस्टिक फीचर्स आपको लार्ज सरफेस की कंडीशन में ही देखने को मिलेंगे। ठीक है, इतना हो गया। इसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें फोर आर्म मूवमेंट की, तो शोल्डर के बाद में जो आपका फोर आर्म मूवमेंट होता है, तो जब उसमें मूवमेंट होता है बेसिकली जो एल्बो से मूवमेंट आपको मिलता है, मतलब कि शोल्डर से तो आपका हो गया, शोल्डर के बाद में नेक्स्ट जॉइंट जो होता है वो आपका एल्बो का जॉइंट होता है। तो एल्बो का जब मूवमेंट होता है तो उसकी वजह से आपका फोर आर्म में मूवमेंट होगा। तो जब वो मूवमेंट होता है तो उसकी वजह से जो आपकी राइटिंग में मूवमेंट देखने को मिलता है वो आपका फोर आर्म मूवमेंट होता है। अब क्योंकि अगर किसी आप नॉर्मल कंडीशन में लिख रहे हैं, किसी पेन और टेबल पर बैठ के आराम से लिख रहे हैं, तो उस कंडीशन में जो आपका फोर आर्म होगा वो आराम से टेबल पर रेस्ट कंडीशन में होगा। ठीक है, तो उस टाइम पर जो आपकी राइटिंग बनेगी वो बहुत गुड क्वालिटी की होगी। अब ये क्यों होगी? क्योंकि उस टाइम पर स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि जो आपकी फोर आर्म है, जो आपका रिस्ट है, वो प्रॉपरली एक रेस्टिंग कंडीशन में है, उसको किसी भी तरह का एडिशनल बाहर से कोई मूवमेंट नहीं मिल रहा है। तो उस टाइम पर जो आपकी स्टेबिलिटी होती है वो कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर जाती है, जिसकी वजह से जब आप कुछ लिखते हैं तो उसमें स्मूथनेस बहुत ज़्यादा आ जाती है। ठीक है, तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है फोर आर्म मूवमेंट में। उसके अलावा इस कंडीशन में जो आपके स्ट्रोक्स बनते हैं वो बहुत क्लियर स्ट्रोक्स बनते हैं। ठीक है, तो ये सारे कुछ आपके फोर आर्म मूवमेंट के कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं। इसके अलावा अभी हम आगे मूव करते हैं और नेक्स्ट आपका आ जाता है WristMovement का। तो जब भी आप कुछ लिखते हैं तो उसमें जो मेजर पोर्शन होता है आपकी WritingMovement में वो आपका WristMovement का ही होता है। फोर आर्म मूवमेंट का भी पार्ट होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो पार्ट रहता है वो आपका फिंगर्स का मोशन होता है और आपका रिस्ट का मूवमेंट होता है। तो WristMovement की बात करें so it is the motion comes from the wrist as it rest on the writing surface. जब आप किसी भी सरफेस पर लिख रहे होते हैं तो हर तरह से किसी भी कंडीशन में आप हो, जो आपका रिस्ट होता है वो हमेशा ही आपका टेबल पर या जिस भी सरफेस पर आप लिख रहे हैं उस पर वो रेस्ट कंडीशन में ही होगा। ठीक है, तो इस तरह से जब आप लिखते हैं तो वो जो आपको मूवमेंट मिलता है राइटिंग में वो आपका WristMovement कहलाता है।
और इस कंडीशन में जनरली जो राइटिंग बनती है वो इंक्लाइंड राइटिंग बनती है, या तो इंडिविजुअल राइट स्लैंट लिखेगा या तो इंडिविजुअल लेफ्ट स्लैंट लिखेगा। और कई बार यहाँ पर ऐसा भी होता है कि बहुत सारे लोग बिल्कुल आपका स्ट्रेट भी लिखते हैं, तो ये भी चीज़ देखने को मिलती है। ज़रूरी नहीं है कि आपको हर बार इंक्लाइंड ही मिलेगा, बट मैक्सिमम टाइम्स आपको इंक्लाइंड राइटिंग देखने को मिलती है। उसके अलावा इस तरह की राइटिंग में मतलब जब आप WristMovement जब होता है तो WristMovement की वजह से जो आपके लेटर्स होते हैं उसमें जो स्पेसिंग होती है, क्योंकि अगर स्लैंट लिख रहे हैं तो स्लैंट में आपकी स्पेसिंग कंपैरेटिवली बहुत कम हो जाती है, लेकिन अगर स्ट्रेट लिख रहे हैं तो उस कंडीशन में आपकी स्पेसिंग नॉर्मल रहती है, कम नहीं होती है, ठीक है। और अगर स्लैंट लिख रहे हैं, क्योंकि जनरल WristMovement की वजह से आपका स्लैंट राइटिंग ही आती है, तो उस कंडीशन में जो आपके एंगल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा एंगुलर हो जाते हैं। उसके अलावा इस तरह की राइटिंग में डिग्री ऑफ फ्रीडम बहुत ज़्यादा होता है और इस तरह की राइटिंग बहुत ज़्यादा फास्ट बनती है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें कि कोई इंडिविजुअल है जो अपना नॉर्मल पेन पेपर लेकर टेबल पर आराम से बैठकर लिख रहा है, बैठ कर लिख रहा है, ये नोटिस करिएगा, बैठ कर लिख रहा है, सिटिंग कंडीशन में है, तो उस कंडीशन में आपका फोर आर्म और आपका रिस्ट दोनों ही स्टेबल कंडीशन में होगा, तो स्टेबिलिटी इंक्रीज कर जाएगी, तो आपकी जो राइटिंग बनेगी वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बनेगी। यहीं पर अगर आप ये चीज़ इमेजिन करिए कि कोई इंडिविजुअल है, रखी तो टेबल पर है लेकिन वो सिटिंग कंडीशन में नहीं है, वो स्टैंडिंग कंडीशन में है, तो उस कंडीशन में जो आपका शोल्डर होगा और जो आपका एल्बो होगा दोनों से ही आपको मूवमेंट मिलेगा आपकी राइटिंग में, क्योंकि उस कंडीशन में क्या होगा, जो आपका हैंड होगा वो कम्प्लीटली स्ट्रेट होगा, बस हो सकता है कि आपकी रिस्ट टेबल पर आपकी इस मतलब स्टेबल हो, टेबल पर रेस्टिंग कंडीशन में हो, और जिनकी हैबिट नहीं होती है तो उनकी सिर्फ फिंगर्स ही होंगी, फिंगर्स ही होंगी, लेकिन वो भी रेस्टिंग स्टेट पर नहीं होंगी, वो भी पेन को पकड़े हुए होंगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर हम पहली वाली कंडीशन मान के चलते हैं कि आपका जो रिस्ट है वो टेबल पर रेस्टिंग कंडीशन में है और आप खड़े होकर लिख रहे हैं। अब खड़े होकर लिख रहे हैं तो आपकी मान लीजिए कुछ ये आपकी टेबल है, यहाँ पर आपको लिखना है, ये आपकी रिस्ट है और ये आपका बाकी का हाथ है, यहाँ तक आपकी एल्बो वाला पोर्शन है, मतलब आपका फोर आर्म है, बाकी ये आपका शोल्डर है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर आपको शोल्डर से भी मूवमेंट मिलेगा और जो आपका फोर आर्म है इसमें भी कोई स्टेबिलिटी नहीं है, तो इसकी वजह से इस टाइम पर इस तरह से जब भी कुछ लिखा जाएगा तो उसमें बिल्कुल भी मतलब बहुत स्मूथनेस आपको बिल्कुल नहीं देखने को मिलेगी, एब्रप्ट लाइंस और लेटर्स आपको देखने को मिलेंगे और इस तरह की राइटिंग बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं आपको देखने को मिलेगी। इसमें बहुत सारे आपको कट स्ट्रोक्स और रिदम भी आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। यहीं पर अगर हम एक चीज़ और नोटिस करें कि अगर जो रिस्ट है वो रिस्ट भी टेबल पर रेस्टिंग कंडीशन में नहीं है, सिर्फ आपकी आप जो है सिर्फ पेपर की जो आप फिंगर्स में पेन पकड़े हुए हैं और वो पेन जो है उसकी सिर्फ निब जो है वही पेपर को टच कर रही है, तो उस कंडीशन में जो आपकी राइटिंग की क्लैरिटी होगी वो और ज़्यादा आपकी बिगड़ जाएगी, वो और ज़्यादा बिल्कुल भी स्मूथ नहीं बचेगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। अब लिखा एक ही इंडिविजुअल ने है, एक बिल्कुल आराम से बैठ कर लिखा है, दूसरा खड़े होकर लिखा है लेकिन जो रिस्ट थी वो टेबल के टच में थी, तीसरा बिल्कुल भी कोई भी कांटेक्ट नहीं था टेबल के साथ में, सिर्फ आपकी जो पेन की निब थी वही पेपर के सरफेस से कांटेक्ट में थी। तो अब यहाँ पर आपको ये चीज़ समझनी है कि एक ही इंडिविजुअल ने लिखा है लेकिन अलग अलग कंडीशन में लिखा है। तो अब यहाँ पर बहुत सारे वेरिएशंस आपको एक ही इंडिविजुअल के राइटिंग में नज़र आएंगे, ठीक है। तो अब यही चीज़ आपको समझनी होगी कि अगर अलग अलग कंडीशन में कोई एक ही इंडिविजुअल लिखता है तो उसकी राइटिंग में भी बहुत ज़्यादा वेरिएशंस आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन इन्हीं जो भी वेरिएशंस आपको देखने को मिले हैं, जो भी कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स आपको अलग अलग राइटिंग में मिले हैं, उसका जब आप क्लोज एनालिसिस करेंगे, हर एक चीज़ का प्रॉपर एग्जामिनेशन करेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये एक इंडिविजुअल ने लिखा है या नहीं लिखा है, ठीक है। तो ये सारे कुछ आपके वेरिएशंस आपको WristMovement की वजह से मिलते हैं। अब ये क्यों होता है? पहली कंडीशन में आपको जो फोरआर्म था और जो रिस्ट थी दोनों को ही स्टेबिलिटी मिल रही थी। सेकेंड कंडीशन में जो रिस्ट थी सिर्फ वही स्टेबल कंडीशन में थी, तो आपकी स्टेबिलिटी थोड़ी सी कम हो गई। थर्ड कंडीशन में क्या हुआ, आपको किसी भी तरह का कोई भी स्टेबिलिटी नहीं मिली क्योंकि कोई भी आपकी बॉडी का पोर्शन रेस्टिंग कंडीशन में नहीं था, ठीक है। तो ये चीज़ I hope आपको समझ में आ गई होगी कि अलग अलग कंडीशन में कितना इम्पैक्ट पड़ता है। एक बार ये काम खुद के ऊपर अप्लाई करके देखिएगा, एक बार बैठ कर लिखिएगा आराम से, अपने जो फोरआर्म है और रिस्ट है उसको बिल्कुल स्टेबल करके। सेकेंड कंडीशन में सिर्फ रिस्ट को रखिएगा टेबल पर, खड़े होकर लिखिएगा। थर्ड कंडीशन में सिर्फ पेन की निप को पेपर के सरफेस पर टच करके लिखिएगा और कम्प्लीटली स्टैंडिंग कंडीशन में लिखिएगा। तीनों ही तरह से आपको राइटिंग में अलग अलग वेरिएशंस नज़र आएंगे, फिर उसका एनालिसिस करने की कोशिश करिएगा, आपको समझ में आ जाएगा चीज़ें, ठीक है। सो उम्मीद करती हूँ आपको यहाँ तक WristMovement बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अभी हम आगे मूव करते हैं और अब लास्ट पार्ट है आपका फिंगर मूवमेंट। फिंगर मूवमेंट क्या होता है बेसिकली, जब आप किसी भी पेन को पकड़ते हैं तो पकड़ते टाइम पर देखिए सबका पकड़ने का अलग अलग तरीका होता है। कुछ लोग सिर्फ थंब से पकड़ते हैं, कुछ लोग इंडेक्स फिंगर का यूज़ करते हुए पकड़ते हैं, कुछ लोग मिडल फिंगर का यूज़ करते हुए पकड़ते हैं और कुछ लोग रिंग फिंगर का यूज़ करते हुए पकड़ते हैं। तो वो सबकी अपनी हैबिट होती है, कौन किसको किस तरह से पकड़ता है। अब जो भी इंडिविजुअल पेन को जिस तरह से पकड़ता है उसकी राइटिंग में चेंजेस उसी के अकॉर्डिंग होंगे, क्योंकि जो मूवमेंट मिल रहा है उस इंडिविजुअल को उस पर्टिकुलर फिंगर की हेल्प से मिल रहा है, तो इसी वजह से जो भी चेंजेस होंगे वो आपको उसी अकॉर्डिंग देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर अगर इस चीज़ को समझें कि जो भी आपकी फिंगर मूवमेंट होते हैं, तो बेसिकली जब आप कुछ लिख रहे होते हैं तो उस टाइम पर अगर आप लिखते लिखते बार बार फिंगर्स का रीएडजस्टमेंट कर रहे हैं, बार बार उसको एडजस्ट कर रहे हैं फिंगर्स को, तो उसकी वजह से आपकी राइटिंग में बहुत सारे abrupt and break in letters देखने को मिलते हैं। उसके अलावा इस तरह की जब राइटिंग होती है, जब आप बार बार रीएडजस्ट कर रहे होते हैं या फिर फिंगर का जब मूवमेंट आपको मिलता है, तो उस कंडीशन में आपकी जो इरेगुलर कनेक्शंस होते हैं वो आपको राइटिंग में देखने को मिलेंगे। यहीं पर अगर मान लें कि कोई ऐसा इंडिविजुअल है जो बिल्कुल अनस्किल्ड है राइटिंग करने में, लिखने में बिल्कुल अनफैमिलियर है, तो उसकी जो राइटिंग होती है तो उस कंडीशन में उसकी राइटिंग में lack of rhythm, lack of clear cut strokes, frequent pen pause, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, ये चीज़ें दिखाती हैं कि जो भी इंडिविजुअल जिसने कुछ लिखा है वो स्किल्ड है या अनस्किल्ड है। तो अगर अनस्किल्ड होगा तो उसके बाद रिदम की लैक, क्लियर कट स्ट्रोक्स और पेन पॉज ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर एक कंडीशन को और समझते हैं। अगर कोई इंडिविजुअल है जो कि किसी चीज़ को देखकर लिख रहा है, किसी टेक्स्ट को देखकर लिख रहा है और उसकी हैबिट नहीं है एक साथ में ज़्यादा लेटर्स को देखकर लिखने की, वो एक वर्ड को देखता है फिर एक लेटर को लिखता है, मतलब कि ये इस पर आपको लिखना है, इसमें कुछ लिखा हुआ है, ये देख देख कर आपको इस पर लिखना है। तो अब आप क्या करते हैं कि यहाँ पर जो पहला वर्ड था उस वर्ड को आपने देखा और फिर उसको यहाँ पर आपने लिखा, अगला वर्ड आपने यहाँ पर देखा और फिर यहाँ पर आपने लिखा। तो जब आप इस तरह से लिखते हैं तो उस कंडीशन में रिदम बिल्कुल भी ब्रेक कर जाता है, क्योंकि आप एक एक लेटर को देखकर लिख रहे हैं। कई बार एक ही वर्ड को एक ही वर्ड को कई बार आप देखकर लिखते हैं तो उसमें रिदम बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो जाता है। ऐसी कंडीशन में पेन पॉज बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा और जो स्ट्रोक्स बनते हैं वो भी बिल्कुल परफेक्ट नहीं बनते हैं, क्योंकि उसमें जो फाइनल्स होंगे वो उतना ज़्यादा क्लियर नहीं बनेंगे, उतनी क्लैरिटी के साथ में नहीं बनेंगे। ठीक है, अब यहीं पर एक चीज़ और समझते हैं कि कोई इंडिविजुअल है वो मान लीजिए कि एक साथ में ज़्यादा लेटर्स को देख, ज़्यादा वर्ड्स को देखकर लिखता है। तो मान लीजिए एक बार में ये पूरी लाइन उसने देखकर यहाँ पर लिखी, अगली बार में उसने आधी लाइन देखकर लिखी, उसके बाद में उसने बाकी की आधी लाइन देखकर लिखी। तो जब इस तरह से देखने जब कोई इंडिविजुअल लिखेगा तो उस कंडीशन में रिदम तो होगा, लेकिन उतना ज़्यादा क्लैरिटी के साथ में नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर भी ब्रेक ब्रेक करके लिख रहा है इंडिविजुअल। तो इस तरह से आपकी जब इस तरह से कुछ लिखा जाता है तो यहाँ पर भी आपकी यही सारे चीज़ें रहेंगी, बस ये है कि यहाँ पर जो जो चेंजेस होंगे वो कुछ डिस्टेंस पर होंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए जब आप कुछ भी एग्जामिन करते हैं, किसी भी तरह का कोई भी डॉक्यूमेंट को एग्जामिन करते हैं, उसकी एनालिसिस करते हैं। ठीक है, तो यही सारी चीज़ें आपको प्रॉपर जो एग्जैक्ट कंडीशन थी कोई भी लेटर को, कोई भी डॉक्यूमेंट को लिखने की, वो आपको समझाने में हेल्प करती है। ठीक है, सो उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको फिंगरप्रिंट मूवमेंट तक चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। तो ये आपका Writing Movement था। उसके अलावा एक कंडीशन और है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है।
Effects in writing a suicidal note. जब कोई भी इंडिविजुअल सुसाइडल नोट लिखता है तो उसमें आपकी राइटिंग पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। सो, यहाँ पर a suicidal note placed in trial may be genuine spontaneous execution or may be laboured unwilling nervous writing written or dictation. So basically जो आपके पास सुसाइडल नोट अगर आपको मिलता है तो वो हो सकता है जेन्युइन हो, हो सकता है वो फोर्ज हो, किसी दूसरे ने लिखा हो और वो मर्डर वाला केस हो। हो सकता है कि जो इंडिविजुअल लिख रहा है वो अनविलिंग है सुसाइड करने के लिए, लेकिन किसी के फोर्स में कर रहा है, फोर्स में वो लेटर को लिख रहा है। उसके अलावा हो सकता है कि आप सुसाइड करना चाहते हैं लेकिन उस टाइम पर बहुत ज़्यादा हेजिटेशन कंडीशन में है, तो उस टाइम पर आपका जो नर्वस सिस्टम होता है वो उतना ज़्यादा आपको अच्छे से सिग्नल नहीं सेंड करता है, क्योंकि आपका नर्वस सिस्टम भी एक शेकी कंडीशन में होगा। तो उस वजह से जो आपकी राइटिंग बनेगी तो उसमें आपको हेजिटेशन मार्क्स देखने को नज़र आएंगे। ठीक है, अब हेजिटेशन मार्क्स क्या होते हैं कि मतलब आप कुछ लिख रहे हैं और आपका उतना ज़्यादा फोकस नहीं बन पा रहा है, आप डरे हुए हैं, तो आपका हैंड शेक करेगा, तो जो शेकनेस होगी वो आपकी राइटिंग में नज़र आएगी, तो वही शेकनेस आपकी हेजिटेशन मार्क्स कहलाती है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको सुसाइडल नोट में मिलती है। उसके अलावा in writing pen pressure will be relatively less due to less power of grip, pen grip. There will be also conjunction conjunction of letters and words, increase in faulty movements or regularity of the curves of the links or link between letters, or with the increase in fear, irregularity of the size of the letters. So इस तरह की कंडीशन में जब आप कुछ भी लिखते हैं, एक तो होता है अपनी मर्जी से लिखना, दूसरा होता है किसी के फोर्स में लिखना, तीसरा होता है किसी इमोशनल कंडीशन में आकर लिखना, और सुसाइडल कंडीशन में यहाँ पर आपका फियर की कंडीशन में आप कुछ लिखते हैं, बहुत ज़्यादा हेजिटेशन कंडीशन में आप लिखते हैं, बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड कंडीशन में आप लिखते हैं। तो उस टाइम पर क्या रहता है कि जब आप लिखते हैं तो पेन को आप उतना परफेक्टली नहीं पकड़ते हैं, पेन की ग्रिप उतनी अच्छी नहीं होती लिखते टाइम पर, क्योंकि उस समय आप खुद बहुत डरे हुए होते हैं। तो उसी की वजह से आपका पेन प्रेशर बहुत ही कम बनता है और बिल्कुल ना के बराबर बनता है। तो अगर यहाँ पर आपको पेन प्रेशर अगर सुसाइडल नोट में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है तो हो सकता है कि वो एंगर में लिखा गया होगा, लेकिन कई बार आप हर चीज़ सिर्फ एक ही एविडेंस को एनालिसिस करते हुए नहीं बता सकते हैं, और डॉक्यूमेंट में तो एक एक चीज़ के एग्जामिनेशन पर बिल्कुल भी नहीं। तो इसी वजह से यहाँ पर आपको और बहुत सारी चीज़ों का एनालिसिस करनी होती है, उसके बाद में आप अपना एक जजमेंट देते हैं। ठीक है, सो एक तो पेन ग्रिप हो गया, उसके अलावा जो लेटर्स के बीच में कंजंक्शन बनते हैं वो, उसके अलावा जो वर्ड्स के बीच में बनते हैं, जो इनका लिंकेज बनता है, जो आपके Writing Movement में जो नॉर्मल आपकी रेगुलरिटी होती है, ये सारी चीज़ें आपको नहीं देखने को मिलती हैं। जो प्रॉपर कर्व्स होते हैं वो कर्व्स उतना परफेक्ट नहीं बनते हैं। इरेगुलरिटी बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी लेटर्स के साइज़ में, लेटर्स के स्लैंट पे, उनकी कनेक्शन में, उनके लिंकेज में। तो ये सारी चीज़ें आपके डिनोट करती हैं, उनको बताती हैं कि वो सुसाइडल नोट होगा या नहीं होगा, ठीक है। अगर यहाँ पर कोई ऐसा सुसाइड नोट है जिसमें आपके जो भी जो कुछ भी लिखा हुआ है वो बहुत परफेक्ट लिखा हुआ है, बिल्कुल फाइनल्स बहुत परफेक्ट हैं, स्ट्रोक्स बहुत परफेक्ट हैं, बिल्कुल लाइन क्वालिटी बहुत परफेक्ट है, रिदम बहुत अच्छा है, तो उस कंडीशन में सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो सुसाइड नोट जिसकी डेथ हुई है, जो विक्टिम है, उसने नहीं लिखा होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी होती है, क्योंकि जब भी कुछ सुसाइड करने की कंडीशन में तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है। खुद से एक बार एनालाइज करके देखिए कि अगर कोई सुसाइड करने जा रहा होगा तो वो कितना ज़्यादा डिप्रेस्ड कंडीशन में होगा, कितना ज़्यादा परेशान होगा, कितना ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब होगा। तो उस कंडीशन में जब भी वो कुछ लिखेगा तो क्या उतनी क्लैरिटी के साथ में वो इंडिविजुअल उस टाइम पर लिख पाएगा? नहीं लिखेगा। तो यही सारे जो आपके इरेगुलरिटीज़ देखने को मिलती हैं तो वो चीज़ें बताती हैं कि सुसाइडल नोट उसी इंडिविजुअल ने लिखा है या नहीं लिखा है, ठीक है। तो ये सारे कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स थे जिसका एग्जामिनेशन करके आप ये आइडिया लगा सकते हैं कि जो आपको सुसाइड नोट मिला है वो जेन्युइन है या फोर्ज है, ठीक है, या फिर किसी ने अनविलिंगली लिखा है, किसी ने किसी ने किसी ने किसी के फोर्स में लिखा है। तो ये सारी चीज़ें उम्मीद करती हूँ समझ में आ गई होंगी। बेसिकली Writing Movement का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है आपकी राइटिंग पे, जिसका एग्जामिनेशन परफेक्ट तरीके से करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो उम्मीद करती हूँ ये चीज़ आपको यहाँ तक बहुत अच्छे से क्लैरिटी मिल गई होगी। एक बार इसको प्रैक्टिकली खुद से करके देखिएगा, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। और जो मैंने आपको बताया था कि एक बार फोर आर्म को स्टेट रेस्ट में, सेकेंड टाइम खड़े होकर, थर्ड टाइम आपका जो रेस्ट होगा वो भी टेबल के कांटेक्ट में नहीं होगा। तो इस तरह से एक बार लिखिएगा और फिर खुद की राइटिंग में एनालिसिस करने की कोशिश करिएगा, तो आपको चीज़ों में और अच्छी क्लैरिटी मिल जाएगी, ठीक है। सो यहाँ पर ये वीडियो एंड करते हैं। उम्मीद करती हूँ चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, उसका रिप्लाई आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। उसके अलावा इसकी पी डी एफ के लिए आप हमें हमारे TELEGRAM CHANNEL पर ज्वाइन कर सकते हैं। क्विज़ के लिए हमारी वेबसाइट है, वहाँ पर जाइएगा, आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for watching me here.